हाई दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं टॉप 10 स्टॉंग रिजन्स की क्यों आपको लेले दाग ट्रिप को टॉप पर रखना चाहिए अपनी राइडिंग प्लान में तो दोस्तों बहुत सार राइडर स्कार्ण हुता है लेले जाग पू mistress नहीं हो पाता है तो यह जो वीडियो उनको तोनवेंजिक करने वाली है कि की आप एक्सी अचिले में जाये ना तो यह डी पको successfully करके आईए एन आपको बहुत ही मज़ा आने माला तो चल्दीज जानते हैं क्या है top 10 reasons जो आपको खीशते हैं लेलदा की तरफ दोस्तों जो first strong reason मुझे लगता है वो है world का highest motorable road जो कि है खरदुंगला दोस्तों खरदुंगला जैसे बहुत सारे high altitude passes आपको cross करने पड़ते हैं जैसे कि रो तांग है बाराल अच्छा ला है ला चंगला है तांगला है ऐसे बहुत सारे world के top highest motorable road को आपको cross करने का जो feel आता है न दोस्तों वो feel आपको कहीं भी नहीं मिसता वहां के challenges को cross करने एक लिए world से लोग आते हैं तो समझ सकते हैं कि कितना difficult और कितना challenging road है जो कि maximum riders जो है उसे cross करने चाते हैं और feel करना चाते हैं तो यह मुझे लगता है first reason है second reason जलते हैं दोस्तों second option है वो है multiple route option दोस्तों जो कि दो option आपके पास available हो जाते हैं फर्स जो option है वो सिरी नगर कारगिल के साथ होते हुए आप लेदर दाग जा सकते हैं second option है वो मनाली और लेका maximum riders जो होते हैं challenges accept करने के लिए मनाली तो लेका option सेलेट करते हैं और दोस्तों यह road पे आपको बहुत जारी जैसे मैंने बताया थे कि बाराल अच्छाला निकीला और लाचंगला तांगलंगा ऐसे हैं जो रूट्स है न पासे है वो आपको क्रॉस करने पड़ते हैं अगर आप सिरी नगर को रूट लेते हैं तो वो जो रूट है वो एक 11 मन्त ओपन रहते हैं बट यह जो मैंन रूट बताया मनाली से लेका यह आपको सिर्फ और सिर्फ 4-5 मन्त 6 मन्त ही मिलता है मैक्सिम टाइम यह बरव से घेरे रहते हैं इसके लिए बंद रहता है दोस्तों तीसरा जो स्टॉंग रिजन है वो है मल्टिबल वैदर कंडिशन और दोस्तों इस रूट पे आपको सारे वैदर कंडिशन मिल जाते हैं ठंडी, गर्मी, बरव, बारिश, स्नोफॉल यह सारी चीज़ों देखने को मिलते हैं तो अगर आप लगी है तो स्नोफॉल देखने को मिल जाता है दोस्तों ये इस writers को आप्ली जाता है और बठीम झाल जड़निग लगता है और बहुत जयादा एट्रैक्ट भी करता है दो स्टॉंथ जो स्टॉंग रीजन है उसको मिसी नहीं करता वो है ब्यूटी दोस्तों इस वारी आप उस साइड में बारी नक जानवर देखने को मिल रहे हैं, वो जो फील है ना, वो ब्यूटी है ना, दोस्तों आपको इसी रूट पे जादा देखने को मिलती है, तो यह जो रीजन है ना, इसलिए लोगों को ज्यादा अट्रैक करता है, जब रिलेक्स करने के बाद आती है, जब माइंड फ्रेश करने जो हम डेली जॉब में, बिजनस में, जब करते हैं, उसको रिलेक्स करने के लिए ये ब्यूटी ना, सच में ही एक बहुत या स्टॉंग रिजन है, दोस्तों फिफ्ट जो स्टॉंग पॉइंट है, वो है एडवेंचर, दोस्तों यहाँ पर एडवेंचर जो है ना, वो भर बर गया है, एवरी टर्न्स जो हैना, वो चैलेंजिंग है आप लोगों के लिए, चाहे वो वाटर क्रॉसिंग हो, चाहे वो आप रिवर के साइड में राइडिंग कर रहे हो, चाहे वो ऐसी सी नेरो रोड हो जहाँ पर सिर्फ एक सिंगल ट्रक ही निकल सकता है, वहाँ पर राइड करने का मज़ा उतना ज्यादा ही इंक्रीज होता रहता है, दोस्तों, सिक्स जो स्ट्रॉंग पॉइंट है, मेरी जैसे फूड़ी लोगों के लिए है, जिनको फूड जो है, इसे मुझे जो है पहाडों की, खासतार से लेलेदा की रोट में जो मैगी मिलती है, मिल जाती है, और डिफरेंट काइंट्स फूड ऑप्शन भी अविलेबल है, अब चाहे वो नॉनवेज हो, चाहे वो वेज हो, सारे ऑप्शन अविलेबल होता है, ऐसी जगह पे जहां पर ट्रांस्पोटेशन बहुत जादा कम है, वहां पर भी आपको सारे फूड ऑप्श किल होते हैं, नॉर्मली जब आप मनाली टू लिलेबल तक जा रहे होते हैं, दोस्तों जो प्राइस रेंज है, वो थ्री हंडड से लेके आपको फूटीन हंडड तक स्केल करता है, दोस्तों मल्टिपल आपको ऑप्शन बिल जाएंगे, चाहे टेंट हो, जाहे दूसरे पहले से अगर आप रिसर्च करके जाते हैं, यह कहां पर आपको स्टे करना है, और कौन-कौन से ऑप्शन है, तो आप बहुत सारा पैसा ना अपना बचा सकते हैं, तो इसलिए कहा जाता है कि यह राइट जो होती ना, यह ज्यादा कॉसली नहीं होती, अगर आप पहले से जाते हैं, तो, दोस्तो आठवा जो स्टॉंग रिजन है, वहां के लोकल्स का फ्रेंडली बिहेविर, दोस्तो जब भी आप ले लटा के ट्रिप करेंगे, कोई भी आप रूट फॉलो करिए, दोस्तों आप उस रूट पे कभी भी अलोन, अकेले, कभी नहीं होते हैं, कोई आपके लिए किसी भी तरह कोई भी सिचेशन में स्टॉक हो गया हैं, तो वहां पर लोग जो है help करते हैं, बिकॉस दे नो कि डिफिकल्ट कितना है, और हाथ जो है बढ़ाना चाहिए, जब भी कोई डिफिकल्टी में हो, तो help जूरू करना चाहिए, तो वहां के लोग कोई लिए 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 लिमीटेट टाइम के लिए उपन रहता है, यहां पर अपने पसंदिदार प्रॉडक्ट नहीं है, तो दोस्तों, यह भी एक स्ट्रॉंग रिजन है, जलते है अपने next रिजन के ओपर, तो 10 जो रिजन है, वहां रोग है नेक्स रिजन के ओपर, तो कि इतनונ来 हैं, जितने भी रायल इंफिल राइडर्स के लिए के़िए उनके लिए हो जाता है एक मेडिटेरी कि उनको जो है अपनी बुलेट है, आप अपनी ळुलेट है तक तर ुद्द एक अलगी मज़ घूhm जाने अंजाने में वो तोटली रिलाक्स हो जाता है वो आपके माइंड को वो आपके फील को आपके गाड़ी आपकी गाड़ी जो आपकी बाइक है और आपको कनेक्शन को और ज्यादा इंक्रीज करता है बिल्ड करता है कॉंपिटेंस जो है राइडिंग में और ज्यादा इ यहां वीडियो को अपना प्यार और सपोर्ट बना रहे हैं अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए ख्याल रखें ध्यान रखें और देखते हैं और देखते हैं बहुत सारे इन्परमीडी वीडियो आपके लिए आती रहेंगे बाए